नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे while loop के बारे में, JavaScript के अंदर कैसे काम करता है, क्या यूज है, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को Loop का बेसिक फंक्शनलिटी के बारे में बताया था, कैसे काम करता है, कैसे यूज किया जाता है। अब मैं दोस्तों आप लोगों को while loop का प्रैक्टिकल करके दिखाने वाले हूँ। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कैसे काम करता है। मान लीजिए दोस्तों आप मान लीजिए दोस्तों हमारे पास एक वेरिएबल है, उसके अंदर ए वैल्यू स्टोर है यहाँ पर, और while loop का लिखने का सेंटेंस कुछ इस तरीके से है। जैसे दोस्तों ए को मैंने यहाँ पे लिख दिया इनिशियलाइजेशन जिसको हम लोग कहते थे, उसके बाद यहाँ पे ये इनिशियलाइजेशन हो गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग कंडीशन लगाते थे, क्या ए लेस देन है टेन के बराबर, मतलब ए जो है टेन, ये टेन के बराबर या टेन से छोटा है। अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाता है तो इसके अंदर का लिखा हुआ स्टेटमेंट रन होगा, अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाता है तो हमारा Loop बाहर हो जाएगा। इस तरीके से मैंने आप लोगों को बताया था। यहाँ पर कंडीशन क्या है ये आप लोग ध्यान से देखिएगा। जैसे दोस्तों ए के अंदर वैल्यू है वन, तो ए जो है क्या टेन से बराबर है, तो टेन के बराबर तो नहीं है, या उससे या उससे छोटा है, तो छोटा है तो कंडीशन ये हमारा हो जाएगा ट्रू, तो इसके अंदर लिखा हुआ स्टेटमेंट रन होगा। उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया था इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट के बारे में। जब ये हमारा कंडीशन ट्रू हो जाता है तब दोस्तों वह Loop क्या करता है, वो इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट करता है। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे इंक्रीमेंट ये कर रहा है, मतलब दोस्तों ए के अंदर प्लस वन कर रहा है, मतलब अभी जो ए के अंदर वैल्यू है वन है और इसमें प्लस वन कर दिया तो यहाँ पे आ गया टू। अब ये जो टू आया, अब दोस्तों यहाँ पर टू कर, यहाँ पे टू आ गया, अब इस वेरिएबल के अंदर टू आ गया। अब ये फिर से यहाँ पे कंडीशन को चेक करेगा, टू जो है या टेन के बराबर है, अगर बराबर हो जाता है तो ठीक है, बराबर बराबर हो जाता है तो ये Loop हमारा फॉल्स हो जाएगा, तो ये कंडीशन कुछ भी चलेगा नहीं। अगर ये बराबर नहीं होता है तो ये फिर से हमारा इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट इंक्रीमेंट करते जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देखें इस बार आया टू, तो यहाँ पे टेन का टेन से तो टू छोटा ही है और ना ही टेन के बराबर है, तो ये कंडीशन फिर से ट्रू हो गया, तो फिर से ये रन होगा। मतलब जितने बार ये कंडीशन ट्रू होते जाएगा उतने बार इस तरीके से ये चलते रहेगा। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोग एक प्रैक्टिकल प्रोग्राम बनाते हैं और देखते हैं while loop को कैसे यूज कर सकते हैं JavaScript के अंदर। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एक while loop के नाम से एचटीएमएल का फाइल बनाया, उसके अंदर ये हम लोगों ने स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट टैग लगा के यहाँ पे स्टार्ट कर लिए। अब दोस्तों मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे दोस्तों जैसे मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल में बताया, वेरिएबल एक बनाते हैं ए नाम से, उसके अंदर वैल्यू वन स्टोर कर देते हैं इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों हम लोग वाइल लिखेंगे, वाइल इस तरीके से, इसके अंदर यहाँ पे हम लोग कंडीशन लगाएंगे। कंडीशन क्या रहेगा, थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ इस तरीके से। कंडीशन क्या रहेगा, a less than equal to, यहाँ पे मैं ये जो कंडीशन लगा रहा हूँ, आप लोग कुछ भी कंडीशन लगा सकते हैं, तो यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के लिए यही लगा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं कर देता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और यहाँ पे आप लोग अपना अपना नाम लिखेंगे। तो यहाँ पे मैं अपना नाम लिख देता हूँ sonu kumar Yadav, इस तरीके से आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, मैंने आप लोगों को बताया था इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट, तो यहाँ पे हम लोग इसको इंक्रीमेंट कर देंगे A equal to A plus one, इस तरीके से ये हो गया हमारा इंक्रीमेंट। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो यह जैसे मैंने सेव किया तो और यहाँ पे एक बी आर टैग लगा लेते हैं यहाँ पे, ताकि ये नेक्स्ट लाइन में आए, ये एच टी एम एल का टैग रहेगा। तो आप लोग देखें यहाँ पे ये आ रहा है। तो आप देखेंगे ये जो हमारा कोड है कुछ इस तरीके से है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये हमारा टेन बार प्रिंट हुआ होगा, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये दस बार प्रिंट हो गया, जबकि दोस्तों मैंने यहाँ पे एक ही बार यहाँ पे प्रिंट किया। ये कंडीशन जब तक ये फॉल्स हो गया, जैसे मैं यहाँ पे कर देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे कर देता हूँ वन, जैसे मैंने वन कर दिया तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे एक ही बार प्रिंट होगा। अगर मैं यहाँ पे टू कर दूंगा तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये दो बार ही प्रिंट होगा। मतलब दोस्तों ये जो कंडीशन है, अगर मैं यहाँ पे टेन कर देता हूँ तो यहाँ पर देखिए एक बार भी प्रिंट नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों ये कंडीशन चला ही नहीं, ये फॉल्स हो गया। पहले बार में चेक करते ही समय ये फॉल्स हो गया, तो इसके अंदर ये इसके अंदर का लिखा हुआ स्टेटमेंट रन ही नहीं हुआ। तो इस तरह के दोस्तों आप लोग यहाँ पे समझ पा रहे होंगे क्या काम हो रहा है। तो यहाँ पे वन ही कर देता हूँ। और यहाँ पर जैसे मान लीजिए दोस्तों ये इसको हम लोगों को हंड्रेड बार लिखना होता तो यहाँ पर हम लोग हंड्रेड लिख देते इस तरीके से। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये हंड्रेड बार प्रिंट कर दिया, इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। वहीं दोस्तों हम लोगों को यहाँ पे मान लीजिए एक हज़ार बार लिखना होता तो यहाँ पे एक हज़ार बार लिख देते, तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये एक हज़ार बार यहाँ पे प्रिंट करके दे दिया। इस तरह के दोस्तों आप लोग की चुटकियों में लूप की मदद से इस तरह का काम कर सकते हैं। एक और एग्जांपल से मैं आप लोगों को समझाता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पे मैंने एक हज़ार बार लिखा है, तो यहाँ पर अगर आप लोग चाहते हैं नंबर देने के लिए तो यहाँ पर आप लोग ये भी कर सकते हैं, ए इस तरीके से ए लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे कनकनाइजेशन कर देंगे इसके अंदर, तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये नंबर ये भी आ गया। यहाँ पे एक स्पेस दे देते हैं, कंट्रोल से सेव करते हैं, तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये नंबर भी आ गया। नंबर कैसे आ रहा है, एक अंदर जो भी वैल्यू है वो प्रिंट हो रहा है। जैसे यहाँ पे एक अंदर पहले कौन सा वैल्यू था तो वन, तो, तो पहला बार में यहाँ पे वन प्रिंट हो गया। फिर यहाँ पे देखेंगे तो ये इंक्रीमेंट कर दिया, मतलब एक के अंदर एक और जोड़ दिया, तो यहाँ पे इस बार वैल्यू आ गया टू, तो टू यहाँ पे प्रिंट हो गया। इसी तरीके से ये दोस्तों ये काम कर रहा है। इस तरीके से भी आप लोग कर सकते हैं, या दोस्तों आप लोग एच टी एम एल का कोई टैग लगाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये लूप हो गया। एक और एग्जांपल से समझाता हूँ मैं, यहाँ पे कर देता हूँ टेन ही कर देता हूँ, टेन ही कर देता हूँ, और मैं यहाँ पे टू का पहाड़ा आप लोगों को लिख के दिखाता हूँ लूप की मदद से। तो अभी आप लोग देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पे मैं टू का पहाड़ा आप लोगों को लिख के दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ और करते हैं, यहाँ पे दोस्तों बी आर टैग लगा लेते हैं ताकि अच्छे से दिखे। B R tag H T M L का टैग है, इस तरीके से लिख देंगे तो यहाँ पर आप लोग नेक्स्ट लाइन में प्रिंट होके आ गया। अभी आप लोग देखेंगे यहाँ पे कंकनाइटेशन करना होगा इस तरीके से। तो ये हो गया हमारा। अब यहाँ भी आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे जैसे मैंने सेव किया तो यहाँ पे फोर से लिखना स्टार्ट कर दिया। फोर से क्यों लिखना स्टार्ट कर दिया? पहले से दोस्तों इसके अंदर टू वैल्यू था ही, इसलिए दोस्तों यहाँ से फोर से स्टार्ट कर दिया, मतलब टू को मल्टीप्लाई कर दिया टू से, तो ये फोर हो गया। लेकिन दोस्तों अगर मैं यहाँ पे वन कर देता हूँ तो ये यहाँ वन से लिखना स्टार्ट कर देगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये टू से लिखना, ये वन से लिखना स्टार्ट कर दिया, ये टू से लिखना स्टार्ट कर दिया। तो ये आप लोगों के सामने टू का पहाड़ा टेबल ये आप लोगों के सामने बड़ी आसानी से लिख के दे रहा है। अगर ये आप लोग मल्टीप्लाई करना चाहते हैं, कुछ से भी करना चाहते हैं, या मान लीजिए उन्नीस का पहाड़ा लिखना चाहते हो तो यहाँ पे आप लोग उन्नीस कर देंगे तो वो कर देगा। मान लीजिए दोस्तों आप लोग एट हंड्रेड का पहाड़ा, एट हंड्रेड का पहाड़ा लिखना चाहते हैं तो वो भी कर देगा। इस तरीके से आप लोग जो चाहते हैं वो कर देगा। इस तरीके दोस्तों लूप की मदद से आप लोग इस तरीके का मैथमेटिक्स कंडीशन भी यूज कर सकते हैं। तो होपफुली दोस्तों आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।